जय हिंद सभी को, आप सबका स्वागत है और एक नए वीडियो पे। और इस वीडियो पे हम लोग बात करने वाले हैं यहाँ पे pm vishwakarma yojana का जो कि toolkit ई वाउचर होता है वो अभी आपका ऑन नहीं हो पा रहा है। यहाँ पे नया मैसेज आपको आ चुका है और नया मैसेज आने के बाद जब भी आप उस मैसेज पे क्लिक करते हैं, चलिए मैं दिखाता हूँ, कुछ आपको इस तरीके से शो कर रहा है। जब भी आप मैसेज में क्लिक करते हैं देख सकते हैं कुछ आपको इस तरीके से शो करता है, कुछ एरर आपको दिखाता है। तो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आप कैसे करें उसके बारे में पूरा डिटेल्स में जानकारी दूंगा। तो देख सकते हैं कुछ आपको मैसेज किस तरह का आता है वो पहले मैं आपको दिखा लेता हूं। तो आप देख सकते हैं कुछ पहले आपका जो भी toolkit बुक किया जाता है यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे जो कि आपका पंद्रह हज़ार का जो भी कूपन है वो आपको देखने के लिए मिलता है कि आपका जो भी ई वाउचर है वो आपको मैसेज के थ्रू यहाँ पे दे दिया जाएगा। तो उसके बाद जब भी आपका यहाँ पे मैसेज आ जाता है ई वाउचर का, देख सकते हैं कुछ नया मैसेज कुछ आपको इस तरीके से शो करेगा। पहले कुछ अलग टाइप का मैसेज आता था, अभी कुछ नया मैसेज कुछ आपको इस तरीके से शो करेगा। उसमें आपका जो कि पंद्रह हज़ार रुपये का toolkit आपको देखने के लिए मिलेगा। उसके बाद वैलिड डेट आपको देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे कई ऐसे भी लोग हैं जिनका पहले भी मैसेज आ चुका है और उनको यहाँ पे toolkit प्राप्त नहीं हुआ। उसके बारे में हम लोग कई जानकारियाँ यहाँ पे देखेंगे। जैसे कि आपने बैनर पे देखा है कि यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका जो भी ई वाउचर है वो खुल नहीं रहा है, इसके बारे में भी बात करेंगे और ये सारी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन के भी बारे में बात करेंगे। और मैं आपको ई वाउचर कहाँ से खोल के आपको आपका जो भी क्यूआर है वो मिले उसके बारे में भी मैं बताऊंगा। तो सिंपल वीडियो को बिना स्किप किए देखना है ताकि आपको पूरा समझ में आए। और उसके बाद देख सकते हैं toolkit आपको नहीं मिला है तो इसके बारे में भी सिंपल हम लोग बात करेंगे। और देख सकते हैं कि ई वाउचर का जो भी है एक्सपायरी डेट हो गया है, तो आप यहाँ पे क्या करें। उसके बाद देख सकते हैं कि ई वाउचर का मैसेज नहीं आया है। तो सिंपली ये सारे टॉपिक के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे जो कि है, जो कि आपका toolkit voucher जो कि है वो नहीं खुल रहा है, तो ये समस्या है। तो यहाँ पे हम लोग सबसे लास्ट में इसका प्रोसेस में बताऊंगा कि इसका toolkit ई वाउचर आपको कैसे निकालना है, आपका अकाउंट में toolkit e voucher add हुआ है कि नहीं, आपको इस तरीके से एरर शो कर रहा है। तो उसके बाद देख सकते हैं कि toolkit आपको यहाँ पे नहीं मिला है। तो मैं इसके बारे में डिटेल्स में बता दूं कि toolkit आपको अगर नहीं मिला है तो यहाँ पे जो कि आपका ई वाउचर पहले दिया गया था उस ई वाउचर को अभी अपडेट कर दिया जा रहा है, यानी कि आपका जो भी एक्सपायरी डेट आ रहा है, सिंपल देख सकते हैं यहाँ पे ई वाउचर का एक्सपायरी डेट हो गया है, यानी कि आपको ई वाउचर आपका एक्सपायर हो गया लेकिन आपको अभी तक toolkit voucher नहीं मिला। तो इसके लिए आपका जो भी ई वाउचर का है डेट को यहाँ पे बढ़ा दिया जा रहा है और बढ़ाने के बाद खुद आपको इस तरह का जो भी मैसेज आपको देखने के लिए मिलेगा, यहाँ पे देख सकते हैं वैलिड को यहाँ पे बढ़ा दिया जा रहा है। तो सिंपली यहाँ पे जो कि दो समस्या थी, यहाँ पे आपको toolkit नहीं मिला है वो बहुत जल्द आपको मिलने वाला है। यहाँ पे जो कि आपका एक्सपायर हो गया था उसको भी यहाँ पे बढ़ा दिया गया है, जो भी ई वाउचर का डेट है उसको बढ़ा दिया जा रहा है। और देख सकते हैं कई लोगों का ऐसी भी समस्या आ रही है कि उसका ई वाउचर का मैसेज अभी तक नहीं आया है। फिलहाल यहाँ पे मैसेज आना स्टार्ट हो चुका है, धीरे धीरे सभी के मतलब कि मैसेज में यहाँ पे ई वाउचर आपको देखने के लिए मिल जाएगा।
तो ये सारी आपकी जितने भी डाउट थी वो तो क्लियर हो चुका है, आपकी ये जितने डाउट थी वो आपका तीनों डाउट क्लियर हो चुका है। उसके बाद अगर आपका कोई भी क्वेश्चन रहता है सिंपली आप हमें कमेंट कर सकते हैं। तो सबसे लास्ट जो कि प्रोसेस आपको देखने के लिए मिलेगा कि यहाँ पे देख सकते हैं कि ई वाउचर खुल नहीं रहा, आपका मैसेज आ गया। मैसेज आने के बाद आपका कुछ इस तरीके से सिंपली जो कि मैंने बताया इस तरीके से आपको शो कर रहा है। और यहाँ पे अगर आप लॉगिन करने जाते हैं तो यहाँ पे जो कि आईडी पासवर्ड मांगा जाता है और या फिर आप गो टू होम पेज में जा सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ई वाउचर का जो भी यहाँ पे साइट है वो अभी पब्लिक नहीं किया गया है। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ जो कि आपको मैसेज भेजा जा रहा है। आ, इसमें ये एक समस्या आ रही है कि आपका जो भी ई वाउचर नहीं खुल पा रहा है, लेकिन यहाँ पे आप इनका आपका अकाउंट में ऐड हुआ है कि नहीं आपका पंद्रह हज़ार रुपया वो आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए मैं वहाँ पे एक स्कैनर भी आपको शो करेगा, आप उस स्कैन से भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि किस तरीके से इस प्रोसेस को आपको फॉलो करना है और आपका जो भी है आपका पंद्रह हज़ार रुपया ऐड हुआ है कि नहीं आपके अकाउंट पे उसको देखना है और साथ में आपको क्यूआर कोड भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और कैमरा को ऑन करके एक सेकेंड मोबाइल पे हम लोग चलते हैं और उसमें देखते हैं कि कैसे आपको इस सारा प्रोसेस को आपको फॉलो करना है। तो देख सकते हैं कि फाइनली मैं जो कि मोबाइल के स्क्रीन पे आ गया हूं और आपको बैकग्राउंड को इग्नोर करना है, आपको स्क्रीन पे ध्यान देना है। और स्क्रीन पे आपको देखने के लिए मिलेगा कुछ इस तरीके से आपको एक ऐप डाउनलोड करना है। सिंपली ये आपको जो कि प्ले स्टोर में मिल जाएगा। सिंपली आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे जो कि बी एच I am Bhim ये जो कि लिखा हुआ है, इस ऐप को आपको सिंपली इंस्टॉल करना है और ये ऐप आपको जो कि प्ले स्टोर में आपको मिल जाएगा। सिंपली प्ले स्टोर आपको कैसे देखने के लिए मिलता है वो आप देख सकते हैं। कुछ इस तरीके से आपको प्ले स्टोर देखने के लिए मिलेगा। तो सिंपली आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और जैसे ही डाउनलोड करेंगे तो कुछ आपको इस तरीके से देखने के लिए मिल जाएगा। आपको सिंपली इसको ओपन कर लेना है। जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे तो देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और इसके लिए आपको अकाउंट एक क्रिएट करना पड़ेगा। अकाउंट आप क्रिएट कैसे करें, जैसे ही यहाँ पे आपका पासबुक में मोबाइल नंबर दिया हुआ रहेगा, सिंपली मोबाइल नंबर पे आपको कुछ करना नहीं होगा, सिंपली मोबाइल नंबर से ही आपका यहाँ पे लॉगिन हो जाएगा। और जैसे लॉगिन हो जाता है या फिर आप इसमें समझ नहीं पा रहे कि कैसे अकाउंट क्रिएट करना है, तो सिंपल सा प्रोसेस है बस आपके जो कि आपके अकाउंट नंबर से आपका जो कि मोबाइल नंबर यहाँ पे लिंक होना जरूरी है, तभी आप इसको लॉगिन कर पाएंगे। और जैसे लॉगिन कर लेते हैं उसके बाद आपको कुछ फोर डिजिट का यहाँ पे आपको एक पिन सेट करना होता है। उस पिन को आप यहाँ पे सेट कर लेंगे। जैसे सेट कर लेंगे उसको री एंटर करना पड़ता है, जैसे दोबारा आपको इंटर करना पड़ता है। जैसे आप उस दोनों प्रोसेस को कंप्लीट कर लेते हैं उसके बाद सिंपली आपको अपना जो कि पासवर्ड लगा के यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। चलिए मैं यहाँ पे लॉगिन कर लेता हूँ।
तो देख सकते हैं कुछ मैंने इस तरीके से जो कि लॉगिन कर रहा हूं और ये नेटवर्क का इशू कभी-कभी होता है, तो इसमें आपको घबराने की कोई बात नहीं है, आपको सिंपली वेट करना है। वेट करते ही यहाँ पे जो कि है आपका लॉगिन हो जाएगा और लॉगिन होने के बाद कुछ आपको इस तरीके से शो करेगा और जिसके नाम पे अकाउंट है वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। सिंपली ऊपर में आपको नीचे आना है, नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे देख सकते हैं कुछ आपको लिखा हुआ रहेगा, आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, वो आप क्लियर यहाँ पे देख सकते हैं, जो कि आपको ई वाउचर के नाम से यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा। देख सकते हैं ई रूपी, यहाँ पे ई रूपी वाउचर आपको देखने के लिए मिलेगा। सिंपली आपको कुछ नहीं, इसी में क्लिक करना है। जैसे मैं क्लिक कर देता हूँ, देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको एक यहाँ पे आपका वाउचर देखने के लिए मिल जा रहा है। और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं जो कि पंद्रह हजार रुपया वो भी लिखा हुआ है और कब तक वैलिड है वो भी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जा रहा है। सिंपली जैसे ही आप इसमें क्लिक करेंगे तो चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर लेता हूँ, वो वहाँ पे देख सकते हैं पूरा डिटेल्स आ गया है। और यहाँ पे मैं सिक्योरिटी रीजन के वजह से यहाँ पे ब्लर कर चुका हूँ। बाकी आपको इस जगह पे आपका जो भी पंद्रह हजार रुपया आपको देखने के लिए मिल जाएगा। और बाकी सब यहाँ पे देख सकते हैं कि क्रिएट डेट भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा और यहाँ पे जो कि लास्ट डेट उस वो भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा कि एक्सपायर कब होने वाला है वो भी देखने के लिए मिल जाएगा। और उसके बाद जैसे आप यहाँ पे नीचे आएंगे, यहाँ पे देख सकते हैं स्कैन एंड पे का ऑप्शन आ रहा है, तो सिंपली स्कैन एंड पे आपको करना नहीं है। यहाँ पे देख सकते हैं शो योर क्यूआर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। जैसे आप उसमें क्लिक करेंगे आपका जो भी है क्यूआर आपको शो करना स्टार्ट कर दिया जाएगा। इससे हमें ये पता चलता है कि हमें जो कि है पंद्रह हजार का toolkit ई वाउचर हमें प्राप्त हो चुकी है। बस आपको जो भी पीडीएफ है वहां से नहीं दिख पा रहा है और शायद इसका प्रोसेस अगर वहां पे आ जाता है तो आप स्कैन करके आपका पे करके, यानी कि आप जो भी toolkit आपके पोस्ट के थ्रू या फिर कोई कुरियर के थ्रू आता है तो वहां पे आप स्कैन करके आप पे कर सकते हैं। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि आप क्यूआर कोड आप वहां पे शो करवा दें उनको, तो वो खुद ब खुद वो ले लेंगे। या फिर ऐसा जब यहाँ पे ऐसे नहीं चल पा रहा है कि आपका यहाँ पे जो कि डाउनलोड करने जा रहे हैं ई वाउचर आपके मैसेज के थ्रू और ई वाउचर आपका यहाँ पे नहीं शो कर पा रहा है, तो हो सकता है कि आपके ओटीपी के थ्रू, यानी कि आपके ओटीपी के थ्रू भी यहाँ पे, पे पेमेंट जो कि है एक्सेप्ट कर लिया जाए। तो बस आपको यही एक आपको अपडेट देनी थी। अगर इस वीडियो से आपको कुछ सीखने या फिर जानकारी मिली है तो सिंपल ये वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर इसी तरह के वीडियो देखना पसंद है तो सिंपल चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए ताकि आने वाली अपडेट आपको सबसे पहले पता चल सके। तो फिर मिलते हैं और एक नए वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।